नमस्कार, मैं हूं मेघा, स्वागत है आपका MP News पे। यहाँ पर आपको जानकारी मिलेगी नशे की लत और उससे होने वाले नुकसानों के बारे में। बदलती लाइफस्टाइल के साथ युवाओं का नशे के प्रति रुझान बढ़ता ही जा रहा है। ट्रेंड के साथ साथ यह एक सामाजिक गतिविधि या फिर स्टेटस का सिंबल सिंबल बन चुका है। नशे के बारे में तो सब जानते हैं, पर उससे होने वाले नुकसानों के बारे में युवा पीढ़ी अनजान है। यह सिर्फ आपके शरीर पर ही नहीं, पर उतना ही असर ये आपके मस्तिष्क पर भी डालता है। इससे आप अपनी याददाश्त तो खोते ही हैं, पर साथ ही साथ आपका मानसिक संतुलन भी खो सकते हैं। नशे की लत के पीछे कई ऐसे कारण हैं जिसमें मुख्य पर यह देखा जाता है कि माता-पिता में झगड़ा या फिर परिवार में सम्मान और स्नेह ना मिल पाना। ऐसे में युवा पीढ़ी बाहर के वातावरण में अच्छा माहौल, स्नेह और सम्मान ढूंढने की कोशिश करती है और ऐसे में अगर नशेबाज मित्रों का साथ मिल जाए तो फिर नशे की लत लगना स्वाभाविक है। इसके अलावा सिनेमा घरों का प्रभाव, आधुनिक अध्ययनशीलता, सामाजिक परिवेश और नशे का प्रचार भी मुख्य कारणों में शामिल है। इसके कारण कई सारी युवा पीढ़ी या फिर हम कह सकें युवा नशे की लत का शिकार हो रहे हैं और धीरे-धीरे इस जहरीले पदार्थ से अपनी ज़िंदगी को नष्ट करते जा रहे हैं। कई सारे ऐसे एक्सीडेंट केसेस हैं या फिर अगर हम देखें तो सुसाइड केसेस भी हैं जो कि पहला मुख्य कारण उनके पीछे नशे की लत है। नशे की लत से शिकार लोगों का कहना है कि उन्हें इससे तनाव से मुक्ति मिलती है, पर उनके हिसाब से डगमगा कर गिर जाना या फिर बेहोश हो जाना ही एक तनाव मुक्ति का सीधा-सीधा उदाहरण है। नशे की लत जब किसी को लग जाती है तो उसे तनाव के साथ-साथ कम शरीर में कंपन और दूसरी बीमारियों का भी सामना करना पड़ सकता है। डिप्रेशन जैसी मुख्य बीमारियां ही इस नशे की लत का कारण है।